अब अपन को theorem समझनी है। थ्योरम्स प्रूफ करने को आती है, आती ही आती है, जरा ध्यान दीजिएगा। चार थ्योरम्स प्रूफ करनी है मोटा मोटा, ठीक है। A tangent to a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. आराम से क्वेश्चन को रीड करो। आपको क्वेश्चन कैसा आएगा, क्वेश्चन देंगे, क्वेश्चन में एग्जैक्ट ये लिखा होगा, एग्जैक्ट ये। आपको समझना है कि आपको क्या प्रूफ करना है। A tangent to a circle, अगर एक टेंजेंट बनाओ सर्कल पर, वो परपेंडिकुलर होती है रेडियस के through the point of contact. मतलब सिंपल बात, मैंने ये सर्कल बनाया, हाँ सर, मानो मैंने एक पॉइंट लिया यहां पर, हाँ सर, ठीक है, इस पॉइंट से मानो मैंने एक टेंजेंट बनाई, हाँ सर, ठीक है, इस पॉइंट से मानो मैंने एक टेंजेंट बनाई, हाँ सर, ठीक है, ये आपने टेंजेंट बनाई। दोस्तों ये लोग ये कह रहे हैं कि ये आपका रेडियस होगा, ये ओ मान लो, ये मान लो आपका पी पॉइंट है, ये मान लो आपका ए है, ये मान लो आपका बी है। वो ये कह रहे हैं कि जो रेडियस होता है वो टेंजेंट के साथ, जो रेडियस होता है वो टेंजेंट के साथ, जो रेडियस होता है टेंजेंट के साथ 90 डिग्री एंगल बनाता है। मतलब आपको क्या प्रूफ करना है, आपको, आपको प्रूफ करना है ओपी परपेंडिकुलर टू एबी। क्या ये बात समझ आ रही है? आपको प्रूफ करना है ओपी परपेंडिकुलर टू एबी। क्या ये बात समझ आ रही है? टेंजेंट और रेडियस के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है, पर कैसे प्रूफ करूंगा? प्रूफ बहुत आसान है, बस प्लीज फोकस करके मेरे को सुनना जो मैं एक एक वर्ड, वर्ड आपसे कह रहा हूं, ठीक है। दोस्तों मैंने क्या करा, मैंने एक पॉइंट यहां पर लिया आर और एक पॉइंट यहां पर लिया क्यू, मतलब सर्कल के ऊपर एक पॉइंट लिया, सर्कल के बाहर एक पॉइंट लिया, ठीक है। सब लोग मुझे जरा दिमाग लगा के बताओ, सब लोग जरा दिमाग लगा के बताओ कि भैया जी, कि भैया जी OQ और O, OP बराबर होगा, हाँ या ना? OQ और OP बराबर होगा, हाँ या ना? हाँ सर, क्यों? रेडियस है भैया सेम सर्कल का, क्या है? Radius of same circle, yes और no? Radius of same circle, हाँ या ना? हाँ सर, है ना। ओपी और OQ बराबर होगा, हाँ सर। कॉमन सेंस लगाओ, मैंने क्या बताया था, सर्कल और टेंजेंट के बीच में एक ही कॉमन पॉइंट होगा, सर्कल और टेंजेंट के बीच में एक ही कॉमन पॉइंट होगा, सही बात है। मतलब टेंजेंट पर कोई भी पॉइंट होगा वो सर्कल के बाहर होगा। अभी इस पर मैं आऊंगा, चर्चा करूंगा, जरा सोचना, ठीक है। आपको कॉमन सेंस से दिख रहा है आर आपका सर्कल के बाहर है तो OR आपका OQ से बड़ा होगा, OR आपका OQ से बड़ा होगा। क्यों भैया? क्योंकि R is outside the circle, क्योंकि R is outside the circle. बहुत बेसिक सा प्रूफ है, आपको ऐसा लिखना भी पड़ेगा। अब मुझे बताओ, अगर OR OQ से बड़ा है तो OR OP से भी बड़ा होगा, तो OR OP से भी बड़ा होगा। बस ये तीन बातें समझ लो, आपका प्रूफ हो गया। बस ये तीन बातें समझ लो, आपका प्रूफ हो गया।
फिर से बोलूँगा, आपका ओ आर ओ क्यू से बड़ा है तो आपका ओ आर ओ पी से भी बड़ा होगा, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। समझ में आया? आपका प्रूफ हो गया बस, अगर इतना समझ गए तो। हाँ या ना बता फटाफट, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। अरे बबुआ एकदम ओपी, तुम लोग ओपी, सब हम सब ओपी। समझ में आया? ओ आर आपका ओपी से बड़ा, सिंपल सी बात। अब similarly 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 sir, similarly मतलब क्या, मैं बताता हूं, सुनना ध्यान से। मुझे बताओ, अगर मैं यहां पर कोई पॉइंट लूं आर डैश, यहां पर कोई पॉइंट लूं आर डबल डैश, मैं यहां पर कोई पॉइंट लूं आर ट्रिपल डैश, समझ में आ रहा है? मैं यहां पर कोई पॉइंट लूं आर चार बार डैश, बस पॉइंट का नाम R dash R double dash ऐसा बोल रहा हूं। मैं सबका ओ से डिस्टेंस नापूं, मैं सबका ओ से डिस्टेंस नापूंगा तो वो ओपी से बड़ा आएगा कि नहीं आएगा? दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ भाई। सिर्फ एक पॉइंट ऐसा है पी जो सर्कल पर भी है, टेंजेंट पर भी है। मतलब टेंजेंट पर कोई और पॉइंट होगा वो सर्कल के बाहर होगा, टेंजेंट पर कोई और पॉइंट होगा वो सर्कल के बाहर होगा। मतलब सर्कल के सेंटर से वो सारे पॉइंट्स का डिस्टेंस नापूंगा तो वो ओपी से बड़ा ही आएगा। एक बार फिर से आराम से बताता हूं, ठीक है। आर पॉइंट आपने बाहर लिया, उसका सेंटर से डिस्टेंस नापा तो वो ओपी से बड़ा आया। वैसे ही आप आर ट्रिपल डैश लो, आर चार बार dash, R double dash, R single dash, इन सब का सेंटर से डिस्टेंस नापोगे वो ओपी से बड़ा आएगा। सिमिलरली आप यहां पे लिखोगे क्या कि O R dash, O R double dash, O R triple dash, O R चार बार डैश, ओ आर चार बार डैश, क्या भैया will be greater than OP, हाँ या ना? Will be greater than OP, हाँ या ना? Will be greater than OP. आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? सर्कल के सेंटर से टेंजेंट जितने भी पॉइंट्स आप लो, जितने भी पॉइंट्स आप लो, सबका डिस्टेंस इस वाले डिस्टेंस से बड़ा आएगा। क्या ये बात समझ आ रही है? ये मैंने अभी अभी प्रूफ करा, ठीक है। तो बस इस चीज को मद्देनजर रखते हो आप मुझे एक बात बताएं, सर्कल के सेंटर से टेंजेंट तक, सर्कल के सेंटर से अगर आपको टेंजेंट तक जाना है, सबसे कम डिस्टेंस कौन सा होगा? सबसे कम डिस्टेंस कौन सा ट्रैवल आप कर पाओगे? सोचो जरा। सर्कल के सेंटर से टेंजेंट, सर्कल के सेंटर से टेंजेंट, ओपी जाओ, ओआर जाओ, मतलब आप समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? सर्कल के सेंटर से टेंजेंट तक सबसे छोटा डिस्टेंस कौन सा होगा? बाकी सब तो बड़े हैं। सर्कल के सेंटर से O R dash, O R double dash, O R triple dash, O R चार बार डैश, सारे के सारे बड़े ओपी से, मतलब ओपी सबसे छोटा डिस्टेंस है ओ और टेंजेंट के बीच में। हाँ सर, तो यहां से आपको समझ में आया, यहां से आपको समझ में आया, this implies OP is the OP is the shortest distance, OP is the shortest distance between O and AB. O और AB के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस ओपी है। और आपको मैथमेटिक्स की एक सिंपल सीरीज पता होनी चाहिए, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को हम कहते हैं परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्या शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को हम कहते हैं? Shortest distance is always, is always the perpendicular distance. क्या ये लॉजिक समझ में आया? Is always the perpendicular distance. क्या ये लॉजिक समझ में आया? शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहते हैं। इसका मतलब ओपी आपका परपेंडिकुलर हो गया एबी के। इसका मतलब क्या? ओपी आपका एबी के परपेंडिकुलर। प्रूफ क्लियर है तो लिखो सीएच क्लियर है, प्रूफ क्लियर है तो लिखो सीएच क्लियर है। बस इतने ही आपको एग्जाम में करना है, कुछ नहीं, टेंशन ही नहीं लेना भाई। मैं आपको एक बार और समझाता हूं, देखो जरा सिंपल सा, पूरा करके नहीं दिखाऊंगा, ध्यान रखो जरा। ये टेंजेंट बनाई, ये टेंजेंट बनाई, ठीक है, ये मानो ओ, ये पी, ये ए, ये बी। दोस्तों मैंने एक पॉइंट यहां पे बाहर लिया, इसको ज्वाइन करा, इसको क्यू बोला, इसको आर बोला। मानो आप सबको पता है कि जो ओ आर है वो ओ क्यू से बड़ा होगा, हाँ या ना? जो ओ आर है वो ओ क्यू से बड़ा होगा, तो सिंपल ओ आर आपका ओ पी से भी बड़ा होगा। आप ऐसा सोच सकते हो कि टेंजेंट पर एक पॉइंट है जो सर्कल के बाहर है, तो जाहिर सी बात है ओ आर ओ पी से बड़ा होगा। वैसे यहां पर कोई पॉइंट लो आर डैश, यहां पर लो आर डबल डैश, यहां पर लो आर ट्रिपल डैश, यहां पर लो आर चार बार डैश, सबका सेंटर से डिस्टेंस नापोगे, मतलब O R dash, O R double dash, O R triple dash, O R चार बार डैश, सबका सेंटर से डिस्टेंस नापोगे, वो हमेशा ओपी से बड़ा आएगा। यस और नो? हाँ सर। मतलब सारे डिस्टेंसेस ओपी से बड़े आ रहे हैं, इससे बड़े आ रहे हैं। इसका मतलब ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस ओपी होगा, सबसे छोटे डिस्टेंस को आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहते हो। बोलो जय माता दी। चलिए अगला, इसी का उल्टा, इसी का उल्टा। अभी मैंने क्या प्रूफ करा, अब ये थोड़ा सा टिपिकल है, अब ये थोड़ा सा टिपिकल है। मैं चाहता हूं आप लोग एब्सोल्यूट फोकस करें, मैं चाहता हूं आप लोग एब्सोल्यूट फोकस करें। ये थोड़ा सा टिपिकल होगा, है ना, सुनिएगा जरा ध्यान से, ये थोड़ा सा टिपिकल है। प्लीज चैट पे ध्यान मत देना, प्लीज चैट पे ध्यान मत देना, सही सुनना जरा ध्यान से। हमने अभी प्रूफ करा कि अगर एक टेंजेंट है वो रेडियस के साथ 90 डिग्री एंगल बनाएगी, टेंजेंट रेडियस के साथ, टेंजेंट रेडियस के साथ 90 डिग्री एंगल बनाएगी। अब इसका उल्टा आपको प्रूफ करना है कि 90 डिग्री दिया होगा, आपको प्रूफ करना है कि टेंजेंट है। 90 डिग्री दिया होगा, आपको प्रूफ करना है टेंजेंट है। मतलब आपको बोला होगा एक लाइन है, रेडियस के साथ 90 बना रही है। लाइन बोला, लाइन, टेंजेंट नहीं बोला, एक लाइन है रेडियस के साथ 90 बना रही है। आप प्रूफ करिए वो लाइन टेंजेंट है, आप प्रूफ करिए वो लाइन टेंजेंट है। अब मुझे बताओ टेंजेंट प्रूफ करने के लिए क्या प्रूफ करना पड़ेगा, जरा सोचो, दिमाग लगाओ। टेंजेंट प्रूफ करने के लिए क्या प्रूफ करना पड़ेगा, टेंजेंट प्रूफ करने के लिए क्या प्रूफ करना पड़ेगा, डिलीटेड नहीं है। टेंजेंट प्रूफ करने के लिए क्या प्रूफ करना पड़ेगा, ठीक है। आपको सिंपल बोला, एक सर्कल है, मैं आपको यहां से बताता हूं, ये पूरा लिखा भी हुआ है यहां पर, ठीक है। एक सर्कल है, एक लाइन बनाई, एक लाइन बनाई जो कि परपेंडिकुलर दी है, जो कि परपेंडिकुलर दी है रेडियस के साथ, ये परपेंडिकुलर आपको दिया हुआ है। आपको प्रूफ करना है कि ये लाइन टेंजेंट है। टेंजेंट प्रूफ करना है मतलब क्या प्रूफ करना है, टेंजेंट प्रूफ करना मतलब ये प्रूफ करना है कि वो जो लाइन होगी सर्कल को एक ही पॉइंट पे टच करेगी, वो जो लाइन होगी सर्कल को एक ही पॉइंट पे टच करेगी। या फिर ऐसा बोलूं कि सर्कल और टेंजेंट के बीच में, सर्कल और टेंजेंट के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक, सॉरी, सर्कल और लाइन के बीच में, सॉरी, सर्कल और लाइन के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट कॉमन होगा। क्या ये बात समझ आ रही बबुआ? तो लिखिए बबुआ। फिर से बोलूंगा, आपको उस लाइन को टेंजेंट प्रूफ करना है, मतलब ये प्रूफ करना है कि वो जो लाइन है और सर्कल है उसके बीच में सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट कॉमन होगा, एक ही पॉइंट कॉमन होगा, एक ही पॉइंट कॉमन होगा। ठीक है, कैसे प्रूफ करेंगे बताऊंगा। 90 डिग्री दिया है, हाँ या ना? हाँ सर। तो मुझे बताओ अगर 90 दिया मतलब ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस कौन सा हुआ? 90 दिया है, 90 दिया मतलब ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस कौन सा हुआ? ओपी, है ना। तो वही चीज लिखी यहां पे, क्या देखो आराम से रीड करो, क्या since OP perpendicular to AB, अपन को ये परपेंडिकुलर दिया, इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब OQ आपका ओपी से बड़ा होगा, सिंपल। OQ आपका ओपी से बड़ा होगा, सिंपल है ना, सोच के देखो ना भाई। भाई एक बात बताओ, आपने यहां पर कोई पॉइंट लिया, आपने यहां पर कोई पॉइंट लिया, हम जानते हैं ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस, ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस ओपी होगा। तो यहां पर आप कोई भी पॉइंट ले लो, यहां पर आप कोई भी पॉइंट ले लो, वो OQ OP से बड़ा ही होगा, वो OQ OP से बड़ा ही होगा, वो OQ OP से बड़ा होगा। सिंपल, सिमिलरली मुझे बताओ, मैं यहां पे आर, आर नहीं, यहां पे मैं सी ले लूं, यहां पे मैं आपका आ, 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 इसको मैं एस ले लूं, यहां पर मैं आपका डी ले लूं, ये सारे डिस्टेंसेस, ये सारे डिस्टेंसेस मतलब OS बोलूं, OC बोलूं, OQ बोलूं या OD बोलूं, ये सारे डिस्टेंसेस OP से बड़े होंगे कि नहीं होंगे, हाँ या ना? ये सारे डिस्टेंसेस OP से बड़े होंगे कि नहीं, हाँ या ना? बस इतना बताओ। हाँ सर, ये सारे डिस्टेंस OP से बड़े होंगे, क्यों? OP सबसे छोटा डिस्टेंस है। अब आप मुझे बताओ, अब आप मुझे बताओ, ये रेडियस है, ये रेडियस है मतलब ये जो P पॉइंट होगा सर्कल पर होगा, ये रेडियस है मतलब ये जो P पॉइंट होगा सर्कल पर होगा, ये रेडियस है मतलब जो ये P पॉइंट होगा सर्कल पर होगा। हाँ सर, हाँ सर, सुनना ध्यान से, हाँ सर, हाँ सर, हाँ, ये पी पॉइंट सर्कल पर होगा। इस डिस्टेंस से ये सारे डिस्टेंसेस बड़े, इसका मतलब ये सारे पॉइंट सर्कल के बाहर होंगे कि नहीं होंगे? कॉमन सेंस, मैं बहुत आराम से बता रहा हूं ताकि आपको समझ में आए, लेकिन हम लोग बाद में सीख लेंगे। ये पी पॉइंट सर्कल पर होगा, दो बातों को कनेक्ट करो, ये पी पॉइंट सर्कल पर होगा। अब हम जानते हैं कि ओपी से बड़ा ये है, ये है, ये है, ये है, बड़ा कैसे होगा जब सारे पॉइंट सर्कल के बाहर होंगे ना, क्योंकि पी पॉइंट तो सर्कल के अंदर है, सॉरी सर्कल, सर्कल के ऊपर है, पी पॉइंट सर्कल के ऊपर है तो बाकी सारे पॉइंट सर्कल के बाहर होंगे, बाकी सारे पॉइंट सर्कल के बाहर होंगे, मतलब एक ही पॉइंट सर्कल पर होगा और जो टेंजेंट पर भी है। समझ में यही आपको प्रूफ करना है। अब देख लो बस इसको, क्या ओपी इज शॉर्टर देन, यहां पे लिखा हो क्या, ओपी सबसे छोटा है than any other line segment connecting line APB to O, मतलब ओपी सबसे छोटा डिस्टेंस है, आप कोई भी डिस्टेंस नाप लो उससे। Since OP is the radius, क्योंकि ओपी रेडियस है जैसे कि मैंने आपको बताया, therefore Q lies outside the circle. भाई ओपी अगर रेडियस है तो क्यू सर्कल के बाहर ही होगा, है ना। इसके बाद भैया that means every point on line APB lies outside the circle except P. This implies that line APB meets the circle only and only at point P. Connect करो बातों को, कनेक्ट करो बातों को, कनेक्ट करो बातों को। मैं एक बार आपको और सिखा देता हूं ये चीज, है ना, और सिखाता हूं एक बार और चीज, है ना। लिखना आप लोग सीख लोगे, सुनो मेरी बात, शांति, दो मिनट में क्लियर, आगे बढ़ेंगे। ये 90 है, हाँ, तो मैं ये डिस्टेंस लूं, मैं ये डिस्टेंस लूं, मैं ये डिस्टेंस लूं, ये सारे, ये सारे डिस्टेंस ओपी से बड़े होंगे। क्यों? क्योंकि ये 90 है तो सबसे छोटा डिस्टेंस होगा। ओ और एबी के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस ये होगा, मतलब ये सारे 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 डिस्टेंस ओपी से बड़े होंगे। अब दूसरी बात सुनो, ओपी रेडियस है मतलब पी सर्कल पर होगा, पी सर्कल पर होगा, पी सर्कल पर होगा। अब मैं जानता हूं कि OQ OP से बड़ा है, भाई मुझे साफ साफ पता है कि OQ OP से बड़ा है, है ना। ओपी सबसे छोटा मतलब OQ OP से बड़ा। अब आप दिमाग लगाओ, पी सर्कल पर है, पी सर्कल पर है, OQ OP से बड़ा है तो क्यू बाहर होगा ना सर्कल के, क्यू सर्कल के बाहर होगा ना, क्यू सर्कल के बाहर होगा ना, तभी तो OQ OP से बड़ा है। जैसे क्यू सर्कल के बाहर है वैसे जितने भी पॉइंट टेंजेंट पर होंगे, जितने भी पॉइंट टेंजेंट पर होंगे सारे सर्कल के बाहर होंगे, सारे सर्कल के बाहर होंगे except for P, except for P. तो सर्कल और टेंजेंट के बीच में एक ही पॉइंट कॉमन है, वो है पी, और इसीलिए वो आपकी टेंजेंट हो गई।
ठीक है भैया, चलिए अब इसको थोड़ा सा और समझना, शायद समझ में आ जाएगा। चलिए theorem थ्री इंपॉर्टेंट, इसी से आपको क्वेश्चन आते हैं। theorem थ्री और फोर मैं आपको एक साथ क्लियर करूंगा, ठीक है। हाँ भैया चलो एक साथ ही क्लियर करता हूं अलग से पेज में। theorem क्या कहती है, तीन और तीन theorems और बता रहा हूं। देखो सर्कल है, तीन theorems और उसके बाद आपका ये चैप्टर में बस हम क्वेश्चंस करेंगे तो ठीक है। ये सर्कल है, एक्सटर्नल पॉइंट, एक्सटर्नल पॉइंट से मैं कितनी टेंजेंट्स बना सकता हूं गुरुजी? दो टेंजेंट्स, गुरुजी दो टेंजेंट्स, है ना। मानो point of contact, point of contact A बोला, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बी बोला, एक्सटर्नल पॉइंट को मैंने पी बोला। सर्कल का सेंटर, रेडियस, रेडियस, फटाफट बताओ ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा, फटाफट बताओ। ये दोनों एंगल्स कितने होंगे फटाफट बताइए। ये भी आपको प्रूफ करने को आता है। ये दोनों एंगल्स कितने होंगे फटाफट बताइए। वॉइस हाई करिए, अरे इससे ज्यादा हाई वॉइस क्या होगी भैया? <coughs> 90। क्यों? सिंपल है, radius tangent, radius tangent, radius tangent, radius tangent. Okay sir, तो ये तो आपको क्लियर है 90। अब आपको प्रूफ क्या करना है, आपको तीन चीजें प्रूफ करनी है, बताता हूं क्या। आपको तीन चीजें प्रूफ करनी है, बताता हूं क्या। और ये तीनों आपकी theorems हैं। तीन चीजें क्या है कि जो एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट की लेंथ होती है वो बराबर होती है। जो एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट की लेंथ होती है, दो टेंजेंट की लेंथ होती है, वो बराबर होती है। मतलब आपको पहली चीज प्रूफ करनी है पीबी बराबर पीए। क्या ये बात समझ आई? मेरे ख्याल से आई होगी, बहुत आसान बात। एक्सटर्नल पॉइंट से दोनों टेंजेंट की लेंथ बराबर होती है। दूसरी चीज आपको क्या प्रूफ करनी है कि जो ये टेंजेंट होती है, जो ये टेंजेंट होती है, जो ये टेंजेंट होती है वो बीच वाले लाइन सेगमेंट के साथ इक्वल एंगल बनाती है। मतलब ये दोनों एंगल्स आपको इक्वल करने। क्या ये बात समझ आ रही है? मतलब आपको एंगल बीपीओ, आपको एंगल बीपीओ बराबर करना है एपीओ के। क्या ये बात समझ आई? ये भी आपकी एक theorem है। तीसरी theorem, तीसरी theorem सुनिएगा ध्यान से। तीसरी theorem बेसिकली ये वाला बराबर ये वाला, पर सुनो मेरी बात, ये एंगल कौन बना रहा है, ये एंगल कौन बना रहा है सर? ये वाली साइड और ये वाली साइड, मतलब बेसिकली टेंजेंट बना रहा है। टेंजेंट सर्कल के सेंटर पर, टेंजेंट सर्कल के सेंटर पर, समझो टेंजेंट सर्कल के सेंटर पर, टेंजेंट सर्कल के सेंटर पर, समझ रहे हो? वैसे यहां पर भी टेंजेंट सर्कल के सेंटर पर यह एंगल बना। तो बेसिकली आपको ये दोनों एंगल भी इक्वल प्रूफ करना, ये भी आपकी theorem है। क्या आपको प्रूफ करना है? तीसरी चीज क्या कि एंगल बीओपी बराबर एंगल एओपी के। ये तीनों चीजें क्लियर है। इसको लिखेंगे कैसे समझो, theorem क्या है समझना। theorem ये है कि भैया the length of two tangents drawn from an external point to a circle are equal. External point से दो टेंजेंट्स की लेंथ बराबर होती है, पहली चीज क्लियर। प्रूफ करके अभी दिखाऊंगा, एक मिनट में प्रूफ कर दूंगा, है ना।
They subtend equal angles at the centre. जो टेंजेंट होती है, जो टेंजेंट होती है, जो टेंजेंट होती है, वो सर्कल के सेंटर पर इक्वल एंगल बनाती हैं। जो टेंजेंट होती है वो सर्कल के सेंटर पर इक्वल एंगल बनाती हैं, मतलब आपको ये वाला एंगल इसके बराबर करना है। तीसरी theorem और बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब अगली पॉइंट, दे आर, दे मतलब टेंजेंट, दे मतलब tangent, tangent are equally inclined to the line segment joining the centre to that point. इसको चार बार कम से कम रीड करो पहले। इसका सिंपल मतलब यह है कि टेंजेंट आर इक्वली इंक्लाइंड मतलब, मतलब, मतलब जो टेंजेंट्स हैं, जो टेंजेंट्स हैं, जो टेंजेंट्स हैं, वो बीच वाली लाइन सेगमेंट के साथ इक्वल एंगल बना रही हैं, वो बीच वाली लाइन सेगमेंट के साथ इक्वल एंगल बना रही हैं। मतलब आपको ये वाला बराबर ये वाला करना है। क्या समझ में आई? क्या आपको ये तीनों theorem समझ में आई तो लिखो आई। ठीक है, बेसिकली आपको ये बराबर ये करना है, ये बराबर ये करना है और ये बराबर ये करना है। कैसे करेंगे? चुटकी का काम है भैया, चुटकियों का काम है। हाँ ठीक, अब सुनो मेरी बात, कैसे प्रूफ करना है। कुछ नहीं, ये दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट कर दो, खत्म बात। प्रूफ आप खुद सोच के देखो ना यार, एक ट्रायंगल ये दिखाई दे रहा है, एक ट्रायंगल ये दिखाई दे रहा है, दोनों ट्रायंगल का ये वाला ये वाला एंगल इक्वल करना है, ये वाला ये वाला एंगल इक्वल करना है, ये वाली साइड ये वाली साइड इक्वल करना है। तो बस कॉन्ग्रुएंसी याद आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। ट्रायंगल्स के साइड इक्वल करने के लिए हमेशा कॉन्ग्रुएंसी आपको याद आना चाहिए। कर दो कॉन्ग्रुएंट। तो ट्रायंगल क्या क्या इक्वल है? ट्रायंगल बीपीओ और ट्रायंगल एपीओ की बात करूं, क्या क्या इक्वल है? आपको दिख रहा है ओपी बराबर ओपी है, आपको दिख रहा है ओपी दोनों ट्रायंगल में कॉमन है, हाँ सर। आपको दिख रहा है ये 90 और ये 90 है, हाँ सर। तो आपको दिख रहा है भैया कि आ, आ, एंगल पीबीओ बराबर एंगल पीओ। रीजन क्या? रीजन क्या? Tangent is perpendicular to radius, ऐसा आपको लिखना पड़ेगा। एग्जाम में प्रूफ करने को चार से तीन बार आ चुका है ये सेम क्वेश्चन, ठीक है। और क्या इक्वल है भैया? ये वाली साइड इसके बराबर, क्योंकि दोनों रेडियस है, तो ओबी बराबर ओ ए, क्यों भैया? Radius of same circle, radius of same circle. Clear? Clear? ये क्यों इक्वल है भैया? कॉमन। समझ गए? हाँ सर। तो कौन सा क्राइटेरिया लगा बताना जरा, कौन सा क्राइटेरिया लगा? आरएचएस। सर आरएचएस क्यों? बच्चे बोलते हैं सर साइड साइड एंगल, तो साइड एंगल साइड कर दो। नहीं, दोनों ट्रायंगल 90 डिग्री के हैं, दोनों ट्रायंगल 90 मतलब आर, 90 डिग्री के सामने वाला हाइपो, 90 के सामने वाला हाइपो इक्वल है, हाइपो इक्वल है तो एच और एक साइड इक्वल तो आरएचएस, समझे? तो यहां पे आप लिखोगे by RHS, by RHS simple pattern लिख दो, ओबीपी लिख दो, triangle OBP is congruent to OAP.
ओ ए पी बस। और अगर आपके ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट तो सीपीसीटी से क्या बोल सकता हूं, सीपीसीटी से क्या बोल सकता हूं कि इस ट्रायंगल की ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल होगी, मतलब पीबी बराबर पीए होगा, मतलब एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट की लेंथ बराबर, और क्या इक्वल होगा, ये वाला एंगल बराबर ये वाला एंगल, मतलब एंगल बीपीओ बराबर एंगल एपीओ, और क्या ये वाला एंगल बराबर ये वाला एंगल, मतलब एंगल बीओपी बराबर एंगल एओपी। समझ में आया? समझ में आया कितना इजी है? ठीक है, ब्रेन नॉट वर्किंग दोस्तों, हाँ ठीक है। तो ये चार theorems आपकी मैंने सर्कल की प्रूफ कर दी। अब एक बार एक दो मिनट ले लो, देख लो मैंने क्या कराया आपको पिछले 10-15 मिनट में।